ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। श्राद्ध पक्ष शुरू हो चुका है, तो आइए जानते हैं श्राद्ध करते समय क्या करें क्या ना करें। श्राद्ध पक्ष में लोग अपने पितरों की आत्मा की शांति और उनकी तृप्ति और आशीर्वाद पाने के लिए श्राद्ध करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो व्यक्ति अपने पूर्वजों की संपत्ति का इस्तेमाल करते हैं लेकिन उनका श्राद्ध तर्पण नहीं करते हैं तो पितृ दोष भोगना पड़ता है, जिसके चलते उन्हें कई परेशानियों और दुखों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए अपने पितरों को खुश रखना और उनका आशीर्वाद पाना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए आज हम आपको कुछ खास बातों के बारे में बताएंगे जो श्राद्ध पक्ष में आपको करने चाहिए या नहीं करने चाहिए, जिससे आप अपने पितरों को खुश रख सकें और उनका आशीर्वाद मिल सके। श्राद्ध पक्ष में क्या ना करें। रात के समय कभी भी श्राद्ध नहीं करें, क्योंकि रात में राक्षस का समय माना जाता है। श्राद्ध में मसूर की दाल, मटर, राजमा, काला उड़द, सरसों और बासी भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। श्राद्ध में लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। श्राद्ध में नहाते समय तेल उपटन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। श्राद्ध के समय कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। श्राद्धों में नए कपड़े पहनने और खरीदने की मनाही होती है। श्राद्ध में बाल और नाखून काटने की भी मनाही होती है। इसके साथ दाढ़ी भी नहीं कटानी चाहिए। श्राद्ध पक्ष में क्या करें। श्राद्ध हमेशा घर के आदमी को करना चाहिए, औरत को श्राद्ध नहीं करना चाहिए। श्राद्ध में गंगा जल, दूध, शहद और काले तिल का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। श्राद्ध में ब्राह्मणों को सोने, चांदी, कांसे या तांबे के बर्तन में ही खाना खिलाना चाहिए। श्राद्ध में ब्राह्मणों को अपने घर पर आमंत्रित करना चाहिए। श्राद्ध के दिन कौवे, गाय और कुत्ते को खाना जरूर डालना चाहिए, क्योंकि इसके बिना श्राद्ध अधूरा रहता है। यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।